असलाम अलेकुम वीवर्स देख रहे हैं आप लोग अम ब्रीज कुटिंग चैनल आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूं मटन वाइट बिरियानी तो आई चलते हैं प्रेस्पी की तरब मटन वाइट बिरियानी बनाने के लिए हमको चाहिए ये है मेरे पास 500 ग्रैम मटन हाफ कप योगर्ट वन टी स्पून जिंजर गर्लिक पेस्ट वन टी स्पून सॉल्ट वन टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर एक मेंडियम साइस का प्यास इसको मैंने बारिक बारिक काटके गोल्डन ब्राउन फ्राइल कर लिया था ऑटेंग अर दी गदि अरह हरादन्या边 कर था आफ टी स्पून हल्दी पाउंडर आफ टी श्पून पिशावा धनिया एक मेंडियम साइस का तिमाटर अच्छा जी मैं ये एक मसाला बनाऊंगी वन टेबिल स्पून वाइट सेसम सीड हाफ टी स्पून जीरा हाफ टी स्पून काली मिर्चे दो से तीन लॉंग तीन छोटी लाइची वन फोर्थ जाइफल और एक टुकड़ा जावेतरी का इन सब चीजों को मैं बारीक पीस के मैं इनका बना लूँगी पाउडर जी वीवर्स यहापर देख सकते हैं मैंने इस मसाले का बारीक पाउडर बना लिया है और इसमें जाएगा थोड़ा सा केवड़ा एसंस जी वीवर्स अब मैं मतन को मेरिनेट करूंगी आदे घंटे के लिए सबसे पहले एक बड़े बावल में मैं डाल दूंगी मतन मतन डालने के बाद अम मैं इसमें डालूंगी जिंजर गार्लिक पेस्ट सॉल्ट काली मर्चों का पावगर दही और यह सारा मसाला हरा धनिया हरी मिर्चे फ्राई प्यास टिमाटर हल्दी और पिसावा धनिया और अब मैं इसको मिक्स करूंगी अच्छे से इसके बाद इसमें जाएगा फ्यू ड्रॉप्स केवड़ा एसस दो से तीन काफी होते हैं जिवीवर्स यह आप लोग देख सकते हैं मतन के अंदर मैंने सारा मसाला मिक्स कर दिया है अब मैं इसको मैरिनेट करूंगी तकरीब आते घंटे के लिए जिवीवर्स मतन मैंने मैरिनेट होने को रग दिया है तब तक मैं बनाती हूं जीरे वाला रायता उसके लिए मुझको चाहिए हाफ कप योगर्ट उसमें मैं डालूंगी हाफ टीसपून सॉल्ट है और याफ टीसपून भुनावा कुटावा जीरा तक मैं अच्छे से मैं निकाल दूँगे जेवी वर्स मठन को मैरिनेट हुए आदा घंटा हो चुका है हाफ कप वाईल मैंने गरम होने को रख दिया था मैं इसको निकाल के कि अपने के युचा है आर आर आ, आर आ आ अपने मजने दाओने इस आइल आर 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 आदा हुए जाओं एकाल आर आ कर दूँगे अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए बूनूंगी पीजे मैंने मसाला पीस के रखा था यह भी मैं डाल जूँगी स्क्रूपर अब मैं अब मैं इसमें पानी डालूंगी और गलने को रखोंगी अब मैं इसको कवर करके गोश गलने तक पकाऊंगी वीवर्स यह आप लोग देख सकते हैं मसाला बनके बिल्कुल तयार हैं अब मैं इसको कवर करके गोश गलने तक पकाऊंगी यह मैंने लिए थे दो कप बास्मती राइस उनको मैंने तकरीबन एक घंटा पहले सोप करके रख दिया था यहां पर मैंने पानी बॉइल होने को रखा है राइस को बॉइल करने के लिए इसमें मैं डालूंगी दो छोटी लाइची एक दाचीनी का टुकड़ा दो अदर ल और एक हरी मिर्च को बारीक बारीक काटके यह इसमें चला गया अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा ओईल और तकरीबन चार टीस्पून सॉल्ट अब मैं इसको कवर करके पानी में बॉइल आटका है अब मैं डालूंगी यह राइस जी वीवर्स मुझे चाबलों में नमक थोड़ा कम लग रहा था इसी वज़े से मैंने वन टीस्पून इसमें और एट किया था जी वीवर्स राइस बिल्कुल करते के अब मैं इसकी लेर्स लगाओंगी जी वीवर्स आप लोग देख सकते हैं मैंने इसमें राइस डाल दीए अब मैं स्कुप पर डालूंगी हाफ टीस्पून गरम मसाला और यह मैंने फूट कलर को पानी में सोप करके रखा था यह मैं डाल दूंगी अब मैं इसको कवर करके तक्रीबन आट से दस मिनट के लिए दम पर रखूंगी जी वीवर्स आप लोग देख सकते हैं बिर्यानी बिल्कुल रेडी है अब मैं आपको इसको डिशाउट करके दिखाती हूं आप लोग देख सकते हैं वाइट मटन बिर्यानी बनके बिल्कुल रेडी है जरूर ट्राइ कीजेगा अपना फीडबैक दीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलती हूं आपसे अपनी नेक्स वीडियो बे तब तक के लिए लाफिस